हलो दोस्तो मैं हूँ सुमित चुहान और आप देख रहे हैं The Newsweek आज भारत की शान भारते रिजर्व बैंक ओफ इंडिया का स्थापना दिवस है एक अप्रेल 1935 को RBI की स्थापना की गई थी अपना साध्डा RBI पूरे 86 साल का हो गया है लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारते रिजर्व बैंक को बनाने का आईडिया किस ने दिया था वो कौन था जिसने इसके पूरे सौरूप इसके स्ट्रक्चर की रचना की इसके बारे में सोचा वो महान शक्स थे Dr. B. R. Ambedkar जी हां RBI की स्थापना Dr. Ambedkar की किताब The Problem of Rupy Its Origin and Its Solution के अधार पर की गई है भारते रुपए और आर्थिक इतियास पर London School of Economics से पहली PhD करने वाले Dr. Ambedkar ने अपनी किताब में भारते रुपए के आउमोलन और उसकी समस्याओं के बारे में विस्तार से बताया है और साथ ही रुपए को संभालने के लिए बतोर अर्थशास्त्री एक महान एकोनोमिस्ट उन्होंने बहुत सारे सुझाओ भी दिये 1926 में अंग्रेजों ने Royal Commission जिसे Hilton Commission के नाम से भी जाना जाता है उसको उन्होंने भारत में भेजा था क्योंकि पहले विश्वयूद के बाद से इंडियन करेंसी की हालत बहुत बुरी थी रुपए का आउमोलियन लगातार होता जा रहा था जब ये Hilton Commission भारत आया तो इसके हर सदस्य के हाथ में बाबा साब की लिखी किताब दे प्रोब्लम ओफ दी रुपी इट्स ओरिजन एट्स सॉल्यूशन की कौपी थी यानि कमिशन के सारे सदस से बाबा साब के विजन से बहुत जादा प्रभावी थे जो क्रामबेटकर हिल्टन कमिशन के सामने पेश हुए और उन्होंने अपनी किताब के आधार पर RBI जैसे बैंक की संकलपना की और फिर आयोक के सामने उन्हों एक विस्तरित रिपोर्ट दी आप इसका जो जानकारी है वो इस रिपोर्ट की सब्मिशन के बारे में जान सकते हैं बाद में हिल्टन कमिशन ने बाबा साब के सुझावों के आधार पर RBI की स्थापना का प्रस्ताव दिया और इस तरह एक अप्रेल 1935 को भारते रिजर्ब बैंक की स्थापना हुई लेकिन विडंबना देखिए कि कुछ लोगों ने उन्हें सिर्फ दलीतों के नेता तकी सीमित कर दिया जबकि उनका हर काम आज भारतवासी के काम आ रहा है हर भारतवासी के बलकि काम आ रहा है बाबा साब किसे धानतों पर अधारीत आर्बियाई की और से अपने प्रेरना श्रोत को उचित सम्मान भी नहीं दिया जाता लेकिन अब वक्त बदल रहा है पिछले दिनों बाबा साब के महान योगदान को रिखांकित करते हुए YSRCP की लोकसाबा सांसद चिंता अनुराधा ने चंसद में मांग की थी कि आर्बियाई की संकल्पना देने वाले बाबा साब की तस्वीर को भारत्य करंसी पर भी चापा जाए Thank You Chair Professor Madam We all of us know that Indians faced a great economic crisis and huge of lives due to colonial rule of British and World War I In 1921 to overcome the crisis the Imperial Bank was established but it was failed to due fail to fulfill its role Dr. B. R. Ambedkar has made constant and unstoppable fight with British and one by making them realize the diminishing value of rupee and its effect in the angle of both common man and economy by exploring with a solution The Reserve Bank of India was conceptualized by Dr. B. R. Ambedkar based on his book The Problem of Rupee, Its Origin and Its Solutions He has represented to form Reserve Bank and submitted a book called History of Indian Currency and Banking to Hilton Commission The British government has handed over its responsibility to Simon Commission which was formed in 1927 Simon Commission has organized three round table conferences and approved the need for formation of Reserve Bank of India Eventually the Central Registrative Assembly passed Dr. B. R. Ambedkar's guidelines as the RBI Act 1934 so that Reserve Bank of India was established and has been functioning its services without interruption Subsequently the Banking Regulation Act 1949 was legislation in India that regulates all banking firms and RBI was nationalized Through you Chairperson Madam We are requesting at least now onwards to make necessary arrangements immediately to print Dr. B. R. Ambedkar portrait on one of the Indian currency on any denomination On par with Father of Nation Mahatma Gandhi Ji which is delight for Indian civilians Thank you RBI के स्तापना दिवस पर हम महान अर्थशास्त्री दूर दर्श्य और आधुनिक भारत के निर्माता बाबा साब डूक्टरामबेटकर को नमन करते हैं ऐसे ही मज़ेदार और ग्यानवर्धक वीडियो देखने के लिए सबस्क्राइब करें The News Week मुझे दीजे इजाज़त अगले वीडियो में मिलते हैं